Hello friends, welcome to my channel Literary Love. Video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Jayanta Mahapatra की पोयम Dawn at Puri के बारे में। फ्रेंड्स, Puri Orissa में बसा हुआ एक शहर है जो कि हिंदू धर्म में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट होली प्लेस है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है। यहाँ पर भगवान जगन्नाथ का एक बहुत ही भव्य मंदिर है और हिंदू अक्सर यहाँ आते हैं अपनी प्रथाएं और रीति रिवाजों के चलते। इस पोएम की टाइटल Dawn at Puri का मतलब है Puri में होने वाली सुबह और उस समय वहाँ पर क्या सीन होता है, क्या कुछ हो रहा होता है, पोएम में पोएट हमें यही बताता है। ये पोएम सिक्स स्टैंजाज में बांटी गई है और हर स्टैंजा में तीन लाइन है। इस पोएम में कोई राइमिंग स्कीम नहीं है। पोएम में पोएट हमें हिंदू धर्म या Indian Society में जो hollowness है, जो उनकी झूठी मान्यताएं हैं, प्रथाएं हैं, उनके बारे में बताता है और पोएट खुद भी किस तरह उनका हिस्सा बन गया है इस पर भी अपने विचार देता है। फ्रेंड्स, Jayanta Mahapatra एक बहुत ही फेमस इंडियन इंग्लिश पोएट हैं जिनका जन्म 22 अक्टूबर 1928 में हुआ है। साथ ही इंग्लिश पोइट्री के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड पाने वाले वो पहले इंडियन पोएट हैं। उन्हें साल 2009 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया है और उनकी फेमस वर्क्स में रिलेशनशिप, इंडियन समर और हंगर शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। एंडलेस क्रो नॉइजेस यानी कौवों के चिल्लाने की, उनके काकने की लगातार आवाज़ आ रही है। A skull in the holy sands, और उस मंदिर के पास की मिट्टी पर जो बहुत ही होली है, धार्मिक है, उस पर एक स्कल है, यानी एक मरे हुए इंसान की खोपड़ी है। Tilts its empty country towards hunger, और ये खोपड़ी वहाँ पे क्यों है? क्योंकि वहाँ पर एक लाश को जलाया गया था जो शायद ठीक से जली नहीं है। हो सकता है कि वो आदमी जिसकी ये लाश थी वो कोई बहुत ही गरीब इंसान था और उसके परिवार के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो ठीक से उसका दाह संस्कार कर पाते, इसलिए शायद ये लाश ठीक से जली नहीं और उसकी खोपड़ी बच गई। पोएट हमें बताता है कि किस तरह यहाँ इंडिया में इतनी गरीबी है, फिर भी लोग अपनी प्रथाओं को पूरा करने के चक्कर में अपने पैसे खर्च करते हैं और उन्हें शायद ठीक से पूरा भी नहीं कर पाते हैं। इस कल को देख करके ही शायद कौवे इतनी शोर मचा रहे हैं।
वाइट क्लैड विडोड वुमेन यानी सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हुए या सफ़ेद रंग की साड़ी पहने हुए कुछ विधवा औरतें हैं वहाँ पर, यानी वो औरतें जिनके पति मर चुके हैं। Past the centre of their lives. Friends, यहाँ सेंटर्स का मतलब होता है वो चीज़ जो उन्हें बहुत प्रिय थी, जो उनके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण थी। तो जो अपनी ज़िंदगी की खुशियों को, अपनी सारी इच्छाओं को, अपनी सारी विशेष को छोड़कर आगे बढ़ चुकी हैं। विधवा होने के कारण इनकी हर खुशी को, हर मनोरंजन को इनसे छीन लिया गया है। Are waiting to enter the great temple, और वो उस महान मंदिर में प्रवेश करने का इंतज़ार कर रही हैं। उन्हें अपनी ज़िंदगी में अब बस पूजा पाठ करना है और भगवान की शरण में रहना है। हमारा समाज फ्रेंड्स ऐसा है जहाँ पर पति के मरने के बाद औरतों को ज़बरदस्ती विधवा बन के रहना पड़ता है और साथ ही उन्हें जो वर्ल्डली प्लेजर्स हैं, जो भी भौतिक वस्तुएं हैं, जो उनकी ज़रूरतें होती हैं, उससे उन्हें मुंह मोड़ना होता है, बल्कि एक सादगी भरा जीवन जीना होता है और केवल भगवान की पूजा करने में ही अपना मन लगाना होता है। पोएट का ध्यान इसी बात की तरफ है। देयर ऑस्टियर आइज, यानी उनकी सूनी आंखें, जिसमें कोई सपने नहीं हैं, कोई उम्मीदें नहीं हैं। Stare like those caught in a net, ऐसे देखती हैं जैसे वो किसी जाल में फंसी। जिस तरह कोई पक्षी जाल में फंसने के बाद अपनी आज़ादी को तरसता है, ठीक उसी तरह ये औरतें भी अपनी पति की मौत के बाद एक तरह के जाल में ही हैं, जहां उनसे उनकी सारी आज़ादी छीन ली गई है और वो तड़प रही हैं। Hanging by the dawn shining strands of faith, और जो सुबह की रोशनी है वो उनके लिए एक नई उम्मीद लेके आई है जिसके सहारे वो जी रही हैं। उन्हें उम्मीद है कि ये जो उनकी ज़िंदगी के आखिरी पल होंगे भगवान की पूजा करते हुए, इसके कारण उन्हें स्वर्ग मिलेगा, इस जीवन से, इस संसार से मुक्ति मिलेगी। The pale early light catches ruined leprous shells leaning against one another. Friends, leprous shells यहाँ दो तरीकों से शायद इस्तेमाल हुआ है। पहला तो उन भिखारियों के लिए जो मंदिर के बाहर उसकी सीढ़ियों पर बैठे रहते हैं, वहीं अपनी ज़िंदगी काट लेते हैं, और दूसरा उन छोटी जाति के व्यक्तियों के लिए जिनका मंदिर में प्रवेश करना मना है, वो बाहर से ही पूजा कर सकते हैं। तो पोइट यहाँ कहता है कि सुबह की उस हल्की रोशनी में वो गरीब भिखारी या वो छोटी जात के जो लोग हैं वो झुंड बनाकर खड़े हैं, एक दूसरे से सट कर उन्हें मंदिर में घुसने की, उन्हें मंदिर में प्रवेश करने की इजाज़त नहीं है।
A mass of crouched faces without names, यानी कि वो कौन है कोई नहीं जानता, उनका नाम भी किसी को मालूम नहीं है। और साथ ही वो क्राउच्ड हैं, यानी उन्हें कुष्ठ रोग है जिसके कारण उनका शरीर झुक गया है। तो पोइट यहाँ पे हमें बताता है कि किस तरह गरीब लोगों को, भिखारियों को और छोटे जात के व्यक्तियों को मंदिर में घुसने तक की अनुमति नहीं है, जो उसके हिसाब से बहुत ही गलत है। And suddenly breaks out of my hide, और अचानक से मेरी इस सोच को तोड़ते हुए, मेरा ध्यान वापस से अपनी ओर खींचते हुए, into the smoky blaze of a sullen solitary pyre, एक जलती हुई चिता से निकलते हुए धुएँ में मेरा ध्यान खींच लिया है उस धुएँ ने जो कि उस जलती हुई चिता से निकल रही है। और वो चिता किसकी है? That fills my ageing mother, जो मेरी माँ की है। यानी मेरी माँ की लाश वहाँ उस मंदिर के बगल में जल रही है और उनकी चिता से निकलते हुए धुएँ ने मेरा ध्यान अपनी ओर खींच लिया है। यानी पोइट यहाँ पर अपनी माँ की लाश को जला रहा है। Her last wish to be cremated here, उनकी आखिरी इच्छा थी कि उनका दाह संस्कार यहाँ Puri में हो, भगवान जगन्नाथ के मंदिर के पास। Twisting uncertainly like light on the shifting sands, और अब उनकी चिता से जो धुआँ निकल रहा है वो मुड़ रहा है, अपनी दिशा बदल रहा है उस धार्मिक स्थल पर भी। यानी शायद वो धुआँ उनकी आत्मा, उनकी सोल है जो पीस पाने के लिए, मुक्ति पाने के लिए जाना चाहती है, मगर यहाँ की तकलीफ़ देखकर शायद उनका भी मन विचलित हो रहा है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। इस पोएम में पोएट ने Indian Society और स्पेशली जो हिंदू धर्म है उसके बारे में बताया है कि उसमें किस तरह एक खोखलापन है। वो विधवा औरतों को अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से नहीं जीने देती है, साथ ही गरीब लोगों को या जो छोटी जाति के लोग हैं उन्हें अपने भगवान की पूजा नहीं करने देती है। और तो और जो गरीब लोग हैं जिनके पास इतने भी पैसे नहीं हैं कि वो ठीक से खा सकें, उन्हें सारी प्रथाओं को मानते हुए दाह संस्कार करना पड़ता है, जबकि उसके पास इतने पैसे भी नहीं होते हैं। पोएट के हिसाब से ये सभी मान्यताएँ जो हैं ये खोखली हैं और इन्हें स्वीकारने से, इन्हें पूरा करने से हमारी आत्मा को मुक्ति नहीं मिलने वाली है। तो ये थी फ्रेंड्स Jayanta Mahapatra की पोएम Dawn at Puri.